यूपी में क्राइम के दुनिया का बेतास बादशाती कैमत जिसने अपरात किसाए में करोड़ों की सलतरत को खड़ा किया लेकिन योगी सरकार ने नजर ऐसी गड़ाई कि सब कुछ थीरे धीरे खत्म होने लगा संपत्या कुर्ख हुई तो कुछ को जब्त कर लिया अधीक तो कारूं के हत्ते चड़ गया लेकिन यूपी और प्रयाकराच की हर आम और खास की सुबान पर बस यही सवाल दिखा कि अब उसकी सलतरत का क्या होगा इस बीचे एक नाम सामने आया वो है शायस्ता परवीन का जैसे एक वक्ट जॉन दाउद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर ने दाउद की सलतरत को सम्हाला इस बात का दापा फिल्म हसीना पारकर में भी किया जाता है ऐसा ही कुछ अब शायस्ता परवीन कर रही है ये कहना गलत नहीं होगा कि जब जब माफियाओं पर दिक्कत आती है तो उनके घर की महिलाएं आगे आकर उनके सारे कामों को सम्हालती है अब हाल फिल्हाल काफी समय बाद यूपी की क्राइम की दुनिया में एक क्वीन उभरी है ऐसे पहले फूलन देवी सीमा परिहार का नाम काफी सुर्ख्यों में आया था शायस्ता को योगी सरकार ने उमेशपाल हत्याकार में आरोपी बनाया है क्योंकि आतीक के करीबियों के साथ शायस्ता की तस्वीरे सामने आई है देखा चाये तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अतीक के बेटे असत को ग्यांग में आगे लाने के लिए शायस्ता ने ये साजश ची जिसको लेकर प्रशास्ता ने नाम भी खोशत किया है इसी मामने पर शायस्ता ने प्रियागराच की MP MLA कोट में अगरम जमानत की याचिका दाखिल की थी जिसे कोट ने खारच कर दिया है नवसे में हूं मानसी और आप हैं मच पर सियासत के गलियारों में अधीक एहमत की मौझूद्की में नकाप में प्रिचार के लिए निकलने वाली शायस्ता अब उसकी अपराद की विरासत भी संभाल रही है पुलिस की जाच में दावा किया गया कि अधीक के और अश्रफ के जेल में होने के बाद श्राहिस्ता ने उमेश पाल से जुड़ी साज़श को अंजाम तक पहुचाने में एहम भूमिका निभाई घटना को जैसे अंजाम दिया गया उससे पुलिस भी सक्ते में है कहा जा रहा है कि वारदात के बाद श्राहिस्ता ने खुद अपने हाथों से सभी शूटर्स को 50-50,000 रुपे दे कर रवाना किया बेटे असद और बाकी शूटर्स के भागने के बाद वह खुच शहर में मौजूद रही जब हत्या कराने के आरोप अतीक पर लगे तो उसने उनका खुल कर विरोध किया लेकिन जैसे ही उमेशपाल की पत्नी जयापाल ने उसे F.I.R. में नामसद किया तो वो अंडरक्राउंड हो गए पुलिस अभी तक उसे पकड़ नहीं पाई है अतीक के जेल जाने के बाद उसके खास गुरगे और शूटर अधिक तर श्रायस्ता के आसपास ही मौजूद रहते हैं कई वीडियो पुलिस के हाथ लगे हैं जिसमें अतीक के शूटर उसके आसपास मौजूद नजर आ रहे हैं इन में से जादा तर वो शूटर हैं जो मेश पालहत्याकान में शामल थे अब जो आनते हैं श्रायस्ता का सफर नामा श्रायस्ता ने ग्राजवेशन तक पढ़ाई की उसकी शुरुवाती पढ़ाई प्रयागराच में हिम्मत गंज के किद्वई गल्स इंटर कॉलिज से हुई एक जुलाई 1972 को जर्मीर श्रायस्ता के पिताब मौहमध हारून यूपी पुलस में कॉनस्टेबल थे जुमूरूप से प्रयागराच के धूमन गंज दामूपुर के रहने बाले है हारून लंबे समय तक प्रताबगड में ही तैनात रहे दो भाईयों और चार बेहनों में श्रायस्ता सबसे बड़ी थी चपतीक एहमध माफिया से मानिनीय बनकर अपनी दहशत का राज बना रहा था उसी दोरान साल 1996 में अधीक और श्रायस्ता का निकाह हुआ अधीक और श्रायस्ता के पांच बेटे हैं जिसमें से अली और उमर जेल में है तीसरा बेटा असद आज यूपी के टॉब वांटेज में से एक है और पांच लाक रुपे का एनामी भी है दो नाबालिक बेटों को बाल सुधार ग्रह में रखा गया है श्रायस्ता का बच्पन पुलिस वालों के ही बीच बीता इसलिए वो पुलिस के पैतरों से भी काफी हद तक वाकिफ है श्रायस्ता के करीबी मददगारों में वकील, डॉक्टर, प्रियाकराज के बड़े बिल्टर, अपरादी और पुलिस करनी शामिल है इंजबी के खिलाव पुलिस चार्ज कर रही है, कुछ को पुलिस ने हिरासत में भी लिया है, लेकिन जर्म के दुनिया की कुईन मनी श्रायस्ता परवीन फिलहाल पुलिस के शिकंजे से दूर है मीरा रिपोर्ट्स के मताबिक पती और डेवर के जेल जाने के बाद श्रायस्ता उमकी बनाई देहश्रत की समीं के सहारे अपना राज़रतिक मंच तयार करने में चुटी थी जुरान उसने पती के संपर्कों के जरिये पहले समाजवादी पाठी और फिर ओवेसी की पाठी ए आई एम आएम से जुडने का प्रयास किया लेकिन बात नहीं बनी हाला कि निकाय चुनायों की घोशना से पहले श्रायस्ता ने 5 जनवरी को प्रयाकराज में मायवती की बहुजन समाजपाटी की सदस्ता ले ली उसे मेयर के टिकेट का वादा किया इसलिए वो चुनावी तैयारी में भी चुट गई इस भी जुमेशपाल के हत्या हो गई और मायवती ने भी अपने विचारों को बदल लिया उन्हें बड़ा जटका देते हुए टिकेट की दावेदारी से दूर कर दिया गया पुलिस चुपोर्ट के मताबिक अतीक और अश्रफ के जेल जाने के बाद श्राहिस्ता ने उनके जमीन से जुड़े धंदे की बागड़ भी अपने हाथ में ले ली कहां किसे कितना समझाना है किसे रास्ते से हटाना है ये उसे अच्छी तरह मालूम था जमीनों से जुड़ी हत्याओं में भी पुलिस श्राहिस्ता की भूमिका की जाज कर रही है श्राहिस्ता को पकड़ने में पुलिस को इसलिए भी मुश्किले आ रही है क्योंकि उसकी जादातर फोटो नकाब में है घर के लोगों और बहुत कम करीबियों नहीं उसके चहरे को देखा है पुलिस के पास उसके खुले चहरे की जो एक आत फोटो हैं वो जादा साफ नहीं है अधीक से जड़े जादातर लोग या तो जेल में हैं या फिर फरार है इसलिए उसकी पहचान के लिए पुलिस तेली और गंज की एक महिला डॉक्टर के संपर्प में है श्रायस्ता को पुलिस को शामवी, ग्रेचर नॉइडा, मेरट, दिल्ली, ओखला, मुंबई और पश्चिम मंगान में खास तोर पर तलाश रही है इन जगों पर उसके छुपे होनी की आश्रंका चताय जा रही है लेकिन आवे तक पुलिस के हाथ खाली है अब कब तक श्रायस्ता गिरफतार होती है, ये फिलहाल देखने वाली बात होगी अस्टोरी को आपके लिए तैयार किया है, हमारे साथ ही मंचकार इशुप कान दे ये स्टोरी आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर पतायेगा साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और वाले चानल को सब्स्ट्राइब करना ना भूले ऐसी और वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक सरूर करें